अस्सलाम आज हम हम्द करेंगे, हम्द के मश्की सवाल करेंगे। आपको पता है कि हम्द ऐसी नज़्म को कहते हैं जिसमें अल्लाह की तारीफ़ की गई हो। दिए हुए सवालों के जवाब लिखें। पहला सवाल है, हर शय के बना दिए हैं जोड़े से क्या मुराद है? और आसमान को हमने बनाया कुदरत के साथ और हम बड़ी ही वुसअत रखने वाले हैं और ज़मीन को हमने बिछाया, पस क्या ही खूब बिछाने वाले हैं और हर चीज़ से हमने पैदा किए जोड़े ताकि तुम याद दहानी हासिल करो। सूरह ज़ारियात की आयात नंबर 47 से 49 तक मैंने आपके सामने तर्जुमा किया है। अल्लाह ताला ने हर चीज़ के जोड़े बनाए हैं। ख़ुद इंसान का अपना वजूद इस जोड़ा बंदी का सबसे बड़ा सबूत है। अल्लाह ताला ने इंसानों को मर्द और औरत की शक्ल में पैदा किया है। इस दुनिया में अगर सिर्फ मर्द हों या सिर्फ औरतें तो नस्ल इंसानी एक सदी के अंदर सफ़ाए हस्ती से मिट जाएगी। इसलिए अल्लाह ताला ने इंसान में भी आदमी और औरत बनाए। इसी तरह हम देखते हैं कि कमोबेश तमाम हैवानात का यही मामला है जो नर और मादा के जोड़ों पर मुश्तमिल होते हैं। नर और मादा मिलते हैं और नई ज़िंदगी वजूद में आती है। बल्कि अब तो साइंसदान कहते हैं कि पौधों में भी जोड़े हैं और परिंदों और जो हशरातुल अर्ज़ हैं, कीड़े मकोड़े हैं, उनमें भी जोड़े पाए जाते हैं। इस नज़्म में जिस मौसमों का ज़िक्र हुआ है उनके नाम लिखें और किसी एक मौसम की खसूसियत लिखें। ये दूसरा सवाल है। तो इस नज़म में जाड़ा यानी सर्दी का लफ्ज़ आया है, जब ठंडी हवाएं चलती हैं और कपकपी लगती है, गर्म कपड़े पहनने पड़ते हैं। गर्मी जबकि सूरज बहुत तेज़ होता है, पसीने बहते हैं, प्यास बहुत ज़्यादा लगती है। बहार, बहार के मौसम में कौंपलें खिलती हैं, फूल खिलते हैं। और बरसात जब बहुत ज़्यादा बारिश होती है, बादल घटाएं भर भर के आती हैं और बारिश जो है वो बहुत ज़्यादा होती है। जाड़े को सर्दी का मौसम भी कहते हैं। इस मौसम में दिन छोटे और रात लंबी होती है। किन्नू, माल्टे और गन्ने भी इसी मौसम में पाए जाते हैं और पहाड़ों पर बर्फ़ भी इसी मौसम में पड़ती है। अगला सवाल है, हिकमत से नहीं है कोई खाली से क्या मुराद है? हिकमत का मानी है अक्लो दानाई, यानी अल्लाह का हर काम है बेऐब और अल्लाह कायनात का मालिक है और बाखबर है। हमें अल्लाह पर तवक्कुल रखना चाहिए और सब्र से काम लेना चाहिए, जिसकी मिसाल अल्लाह ने सूरह कहफ में हज़रत मूसा और हज़रत खिज़र के किस्से में दी है।
जब हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम कश्ती में छेद डाल देते हैं तो हज़रत मूसा कहते हैं कि आपने कश्ती वालों की कश्ती में नाहक छेद डाला। हज़रत खिज़र फरमाते हैं कि तुम्हें हकीकत का इल्म नहीं, आगे एक ज़ालिम बादशाह है जो बेऐब कश्तियों को पकड़ लेता है। ये गरीब लोग हैं, छेद डालने से इनकी कश्ती बच जाएगी। तो हमें बहुत सारी चीज़ों की पीछे जो अल्लाह की हिकमत होती है वो समझ नहीं आती, इसलिए अगर हम अल्लाह को अपना रब मानते हैं तो हमें अल्लाह पे तवक्कल रखना चाहिए और हर हाल में सब्र और शुक्र से काम लेना चाहिए। अल्लाह ताला का शुक्र किस तरह अदा किया जा सकता है, दो बातें बताएं। तो पहले हम देखते हैं कि शुक्र किसको कहते हैं। शुक्र की तारीफ़ ये है कि किसी के एहसान और नेमत की वजह से ज़बान, दिल या आज़ा के साथ उसकी ताज़ीम करना। बंदा जब अल्लाह ताला की नेमतों और उसके तरह तरह के फ़ज़ल करम और एहसान का मुताला करता है तो उसके शुक्र में मशगूल होता है। इससे नेमतें ज़्यादा होती हैं और बंदे के दिल में अल्लाह ताला की मोहब्बत बढ़ती चली जाती है। हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में है कि शुक्रगुजार बनने का एक तरीका ये भी है कि इंसान नेमतों से दूसरों को फ़ायदा पहुंचाए, यानी जो भी नेमतें आपके पास हैं वो दूसरों में बांटना शुरू कर दें। दिल का शुक्र ये है कि नेकी के कामों का इरादा करे और उन नेकियों से तमाम मखलूक को खैर पहुंचाए। आज़ा का शुक्र ये है कि अपनी जिस्मानी और ज़हनी सलाहियतों को अल्लाह की फर्माबरदारी के कामों में इस्तेमाल करे और उनसे गुनाह करने या गुनाह की मदद करने से किनारा बरते, यानी हर हाल में अल्लाह ताला की फर्माबरदारी करे और गुनाह करने से परहेज़ करे। गुनाहों से बचने की कोशिश करना, अल्लाह की दी हुई नेमतों को उसकी नाफरमानी के कामों में इस्तेमाल करने से बचना दरअसल शुक्रगुजारी है। और नेमतों की हिफाजत के लिए भी ज़रूरी है। आदमी जब कोई गुनाह करता है तो उसके गुनाह के मुताबिक कोई नेमत ज़ायल हो जाती है। बकौल इमाम इब्ने जोज़ी रहमतुल्लाह, नाफरमानियाँ नेमतों को ऐसे खा जाती हैं जैसे लकड़ी को आग। अपने से कमतर लोगों की तरफ देखना। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया के मामले में इसको देखो जो तुम्हारे नीचे है, उसको ना देखो जो तुम्हारे ऊपर है।
इस तरह तुम अल्लाह की दी हुई नेमतों को हकीर ना समझोगे। शेख सादी रहमतुल्लाह की मशहूर हकायत है कि किसी शहर में पहुँचे तो उनकी जूती फट गई और नई ख़रीदने की इस्तिताअत ना थी तो बेहद मलूल हुए कि पाँव में जूता नहीं है। जब वो शहर की मस्जिद में दाखिल हुए तो उनकी नज़र एक ऐसे शख्स पर पड़ी जिसके पाँव ही नहीं थे। ये देखते ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के आगे सजदे में गिर गए और शुक्र अदा किया कि जूती नहीं तो क्या हुआ, पाँव तो हैं। तो दुनिया में शुक्रगुजारी के लिए हमेशा अपने से उन लोगों नीचे देखना चाहिए जिनके पास आपसे कम नेमतें हैं। इससे बंदे के दिल में शुक्रगुजारी होती है। दूसरे और तीसरे शेर की नसर बताएं। दूसरा शेर है, हर चीज़ की है अदा नराली, हिकमत से नहीं है कोई खाली, तारों भरी रात क्या बनाई, दिन को बख्शी अजब सफाई। अल्लाह की बनाई हुई हर चीज़ अनोखी है, बेऐब और अकल और दानाई वाली है। रात को आसमान पर सितारे होते हैं और दिन में कोई सितारा नज़र नहीं आता। हम आवाज़ अल्फाज, हम आ, हम आवाज़ अल्फाज को काफ़िया अल्फाज भी कहते हैं और हम आवाज़ अल्फाज भी कहते हैं। ये अल्फाज ऐसे होते हैं जिनके आखिरी हरूफ एक जैसे होते हैं और आवाज़ मिलती जुलती होती है। जैसे आम, नाम, काम, ये देखें तीनों में एक ही जैसी आवाज़ है और आखिर में सबके मीम आ रहा है। इसी तरह जाल, बाल, खाल, तो ये हम आवाज़ या हम काफ़िया अल्फाज कहलाए जाते हैं। अब आपके सामने ये आ, हम आ, ये पज़ल है, तो इसको आपने हम आ, आवाज़ अल्फाज बनाना है, अलिफ, लाम, दाल और रे लगाना है। तो अब आप देखें कि ये नून, रे, अलिफ आ, और इसमें अगर हम आ, लाम लगाएंगे तो ये बन जाएगा नराली और खाली। नराली और खाली ये दोनों हम आवाज़ अल्फाज हैं। इसी तरह अगर हम अगली खाली जगह में लाम लगाएंगे तो ये बन जाएगा बोले और खोलें। और इसी तरह यहाँ पे हम रे लगाएंगे तो ये बन जाएगा जोड़े और घोड़े। और ऊपर हम लगाएंगे दाल तो इससे ये बन जाएगा नादिर और कादिर। तो ये हमने खाली जगह पुर कर ली और हमने हम आवाज़ अल्फाज भी बना लिए। क़वायद सीखें, दिए हुए जुमलों में से मुतज़ाद अल्फाज लिखें। पहला जुमला है, शेर बहादुर और गीदड़ बुज़दिल होता है। तो आप देखें कि यहाँ पे बहादुर और बुज़दिल दो सिफ़ात बयान की गई हैं जो एक दूसरे के मुतज़ाद हैं। इसी तरह दिन रात मेहनत करने वाले लोग कामयाबी हासिल करते हैं। दिन और रात एक दूसरे के मुतज़ाद अल्फाज हैं। फिर है, गर्मी हो या सर्दी असलम छुट्टी नहीं करता। तो गर्मी का मुतज़ाद सर्दी है।
अगले जुमले में है, फूल के साथ कांटे भी होते हैं, फूल और कांटे, और ज़िंदगी में खुशी के साथ गम भी होते हैं। तो इस जुमले में खुशी और उसका मुतज़ाद गम है। इंसान और हैवान सब अल्लाह ताला की मखलूक हैं, तो इसमें इंसान और हैवान दो मुतज़ाद अल्फाज हैं। अब ये आपके सामने एक तस्वीर है, इसमें आपने कुछ नया लिखना है, तो गौर से इसको तस्वीर को देखें। इसमें पहाड़ जो हैं वो तिकोनी शक्ल के हैं, पहाड़ तिकोन शक्ल के हैं, फिर पहाड़ों के ऊपर सफ़ेद बादल हैं और फिर पहाड़ों के दामन में सब्ज़ा है। तो हम तस्वीर को देख के जुमले खुद लिख सकते हैं। फिर अगली तस्वीर है, आपको ये एक रात के वक्त आसमान की तस्वीर दिखाई गई है। तो आप देखें कि इसमें अंधेरी रात में चांद और सितारे चमकते हैं। चांद एक है और सितारे तादाद में बहुत ज़्यादा हैं। फिर आप देखें कि सितारे छोटे और बड़े हैं, सारे एक जैसे नहीं हैं। फिर ये अगली तस्वीर है, आप देखें कि इसमें कौन सा मौसम है जिसमें फूल खिलते हैं। तो मौसम बहार में रंग बरंग फूल खिलते हैं। फिर यह है कि फूलों की पत्तियां नरम व नाजुक होती हैं। तो अब आप ये देखें कि ये कितनी खूबसूरत हैं। फिर अब अगली तस्वीर है, तो इसमें आप देखें कि ये एक बड़ा दरख्त है, इस दरख्त के पत्ते सब्ज़ हैं और इसका तना भूरे रंग का है। ये हमारी एक्सरसाइज ख़त्म होगी। उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।